दोस्तों स्वागत आपके इस वीडियो में बात करते हैं important points, important topic or important questions दोनों science, physical science और biological science दोनों science के बारे में क्योंकि दोनों science चुकि physical और biological science के पार्ट है तो इनके questions काफी similar होते हैं चाहे वो method of teaching हो method of evaluations हो और या फिर process of teaching हो ये काफी similar होते हैं तो दोनों science के बारे में important question discuss करेंगे इस वीडियो में सबसे पहले जानते हैं किसके बारे में science के बारे में तो देखिए, ये दोनों चीज़े science की भाग हैं तो आप से सवाल ये भी पुछा जा सकता है कि आप science से क्या समझते हैं विज्ञान से क्या समझते हैं तो आसान से सब्दों में इससे पहले कि आप कितापी भासा में जाएं आप आसान से सब्दों में समझ जाएं कि विज्ञान कैसे कहते हैं देखिए, विज्ञान दो सब्दों से मिलकर बना है V plus ज्ञान V का अर्थ होता है विशेष ग्यान का मतलब होता है ग्यान यानि कि किसी भी विशेष प्रकार के ग्यान को अध्यन करना विज्यान कहलाता है विशेष ग्यान, विशेष ग्यान, सु विवस्तित ग्यान, सु संगठित ग्यान इसी को हम क्या कहते है विज्यान कहते है अब आईए लिखिट भासा में देखे, एक्जामस में कैसे लिखना है, व्यापक अर्थ में किसी भी विसेस ग्यान, वस्तु ग्यान या विवस्तित ग्यान को विज्यान कहते हैं, वही बात है, विसेस ग्यान, विवस्तित ग्यान, विसिस्ट ग्यान, सुसंगठित ग्यान, विज्ञान है क्या वास्तों में? विज्ञान मानवी किर्याओं में से एक है, इंसानी किर्याओं में से एक है, जिसे मनुस्य अपनी आउसकता हो तो था इच्छाओं की पूर्ती के लिए अविस्कार करता है, तो यह हो गई विज्ञान के बारे में, आसान से सब्दों में सम तो विज्ञान के बारे में आपने जाना कि विश्यस प्रकार का ज्ञान तो भौतिकी विज्ञान की है भाई, यह भौतिकी छेत्र में यानि कि प्रकृति की छेत्र में, एक्चुल में भौतिकी को physics का आ जाता है इंग्लिस में और physics Latin के वर्ड से लिया गया जिसका मतलब होता है नेचर प्रकृति और भौतिक सब्त की उत्पति वेदों से हुई है और भौतिक को प्रकृति सब्त से लिया गया यानि कि किसी भी प्रकृति का ग्यान किसी के प्रकृतिक गुणों का ग्यान देखिए विज्ञान की वह साका है जिस किसी की भौतिक गुरों का अध्यन करते हैं तो वो भौतिक विज्ञान के अंतरगत आता है तो भौतिक विज्ञान क्या है वाई आसान से सब्दों में समझ जाए कि भौतिक विज्ञान विज्ञान की वह साखा है जिसमें प्रकृतिक में उपस्तित वस्तूओं के भौतिक और विविन प्रकृतिक उर्चाओं का सू विवस्तित अध्यन किया जाता है उसे बहुतिक विज्ञान कहते है यह आसान सो सब्दों में समझेए विज्ञान वह साखा है विज्ञान की वह साखा जिसमें प्रकृति घटनाओं की व्याख्या की जाती है उसे बहुतिक विज् वह साखा है जिसके अंत्रगत जीवों का अध्यान किया जाता है biology सब्द दो सब्द penalty से मिलकर बना है bio plus logie मतलब bio का मतलब होता है जीवित living और logist का मतलब होता हRY извест इसके अंत्रगत जीवित जीओं का अध्यान किया जाता है जीव विग्यान के जनक अरस्तु को कहा जाता है समझने आगे बाते बहुतिकी विग्यान में बहुतिकी गुणों का अध्यान जीव विग्यान में जीवों का जीवों का अध्यान और जीव विग्यान के जनक अरस्तु को कहा जाता है जिव विग्यान की प्रमुखदोसा खाये हैं, जन्तु विग्यान और वनस्वति विग्यान, तो इसके बारे में बताने की आपको जरूरत भी नहीं होगी, लिए एक पर बता देते हैं, जन्तु विग्यान के अंदर क्या होता है? जन्तुओं से संबंदित विज्यान है जिसमें सभी प्रकार के जन्तुओं का अध्यान किया जाता है जन्तु जगत में उनके जीवों को समलित किया जाता है जिसमें कोसिका भित्ती का अभाव होता है जो प्रचलन में समर्थ लेकिन स्वयम भोजन का निर्माण नहीं कर सकते हैं उनके बारे में विग्यानिक अध्यान जीव विग्यान का मतलब क्या है वनस्पति विग्यान ये पादपो से संबंदित होता है इसमें सभी प्रकार के पादपो का अध्यान किया जाता है पादप तो उसे बनी को सिकाहें बित्ति उपस्तित होती है तता इसके साथ साथ कलोरोफिल और युआ capita वान भी उपस्तित होती है तो प्रकासससलेशनट की किरिया किसमने हो तो प्रकाससलेशनट से अपने भोजन को वनस्पति विज्ञान कहलाता है ठीक है अब आये next move करते हैं दोस्तों इसे स्रीज में most important topic देखेंगे देखिए हम यहाँ पर जानेंगे अब क्या सिच्षड विज्ञान के सिच्षड विधिया आप देखिए बात अगर जीव विज्ञान की की जाए या फिर बात की जाए बहुतिक विज्ञान की दोनों की सिच्षड विधिया समान हैं तो उनकी सिच्षड विधी देख लेते हैं कि सिच्षड विधी होती क्या है अच्छ अब देखते हैं कि जीव विज्यान सिक्षड की विदिया और केवल जीव विज्यान नहीं भौतिक विज्यान की भी सिक्षड की विदिया दोनों समान है अब देखिए पहले जानेजिए कि सिक्षड विदि क्या होती है वास्तों में सिक्षड विदि क्या है वह प्रकिरिया है जिसमें चात्र एवं विशे वस्तु के मद्र प्रसपर अंतर करिया होती है शिक्षड विधी सिख्षक द्वारा अपनाई जाने वाली वह प्रकरिया होती है जिसके द्वारा सिख्षक विशे वस्तु से समधित ग्यान वह कुसलता है संप्रेशित करता है ठीक है यहाँ प को चलता है तो मैथट आफ टीचिंग क्या है वह माध्या में वह साधन है जिश के दौरा टीचर क्या करता है अपनी कुसलता है और विशेवस्तु का ग्यान संप्रेशित करता है असनांदर करता है यह हुग इस श्चडविदी के प्रकार कितने हैं एक तो कोशन आएग परकार सिक्षख केंद्रित विधियां और बाल केंद्रित विधियां कि होती है देखिए वह विधि उन्तीक है जिसके अंतरता सिक्षख का कारे ज्यादा इंकोरेख laughs शिक्षक प्रमुख होता है वो शिक्षक केंद्रित विदी होंगी और वह विधी जिसके अंदर बालक का कारे प्रमुख होगा बालक को ज्यादा एक्टिविटीज करनी पड़ेगी वो बालकेंद्रित विधी होगी तो शिक्षक केंद्रित शिक्षड विधिया कहुन सी है व कि वियाख्यान विदी को lecture विदी, projector method, projector lecture method, textbook method और historical method, परियोगसारा को laboratory method, heuristic method, project method and assignment method ठीक है, तो यह सारी methods हैं, one by one discuss नहीं करेंगे ठीक है, क्योंकि इस पर already video बन चुकि है, बहुत short में देख लेते हैं, यह चुकि बहुत important है, वियाख्यान विदी, वियाख्यान विदी मे क्या होता है, lecture method में क्या होता है, कि सिख्षक lecture के द्वारा अपनी ज्यान को विद्यार्टियों के समक्ष रखता है, तो देखिए, कक्चा में विशेवस्तु का भासड के रूप में प्रस्तुत ही करो, ठीक है, इस विदी में मुक्य भूमिका सिख्षक की होती है, इस हासड के रूप में व्याख्यान करके lecture method चे पढ़ा जाता है, इसको lecture method कहते है, इसके गुण और दोस्त आप swim लिख सकते हैं, इसके गुण क्या हो सकते हैं, इसके गुण यह हो सकते हैं, कि आसानी से ज्यादा बच्चू को पढ़ाया जा सकता है, इसमें यह होता है, समय कम द्रित होता है शात्रों के रूची का का रूची को ध्यान में नहीं रखा जाता है तो यह इसके गुण और दोस हो जाएंगे तो प्लीज आप इसको स्वयम से लिख देजीगा परदर्सनी विदी demonstration method ठीक है demonstration method क्या होता है तो परदर्सनी डेमोंस्ट्रेशन से कड़ाता है तो उसको explain के साथ क्या करता है डेमों देके पड़ाथा है बच्चों को समझा के पड़ाता है देए प्रदर्सन वीदी म mental fund work पर्दर्सित करके उसकी रचनायम, कारेप्राणी को वास्तिक रूप से ज्ञान कराता है, परदर्सनी कराके बच्चों को दिखाके, डेमो दिखाके, वो चाहे किसी पर भी हो सकते हैं, ब्लैकबोर्ट पे sketches बना के भी हो सकते हैं, या फिर आपको projectors पे भी पढ़ा सकता है, तुम कहने का मतलब जब आप lecture के साथ साथ उनको practical knowledge भी दिखाएंगे, परदर्शनी demo करके दिखाएंगे, उन्हें समझा के बताएंगे, तो वो परदर्शनी विदी के अंतरगरत आती है आप इसको देख लिजीगा word short में, अब बात करते हैं textbook method, textbook method एक प्राचीन method है, प्रागत method है, या प्राचीन प्रागत सिक्षड विदी है, इस विदी में सिक्षड का अधार पाठे पुस्तक होता है, पाठे पुस्तक की सहायता से सिक्षक विध्यार्थियों को पढ़ाते हैं, इस विदीग में सिक्षक विद्यार्थियों दोरा पाठे को बार बार पढ़ाते तदा बीच बीच में उसका अर्थ असपवस्त करते हैं, मतलब books से related है, textbook method, इस विदीद दोरा विद्यार्थियों का पठन पाठन की जमता विक्सित होती है, तो यह होगे textbook method, ठीक है, अब बात करते हैं, heuristic method, अनवेस्टर विदी, यह काफी important है, इसको हम थोड़ा से explain कर देंगे, अब आप जब पाठे पुस्तक ते कि मुझे पक्का पता है ते कि आप न इसके गुण और दोस्वेम लिख सकते हैं, जब आप सोचेंगे ध्यान से कि पाठे पुस्तक के इसकी दोस्त क्या हो जाएंगी, इसके दोस्त आप अपने ध्यान से लिख सकते हैं, कि यह non-interesting होता है, ठीक है, और समझने के लिए एक सिच्छक की ज़रत होती है, एक skills सिच्छक की ज़रत होती है, तो यह इसके गुण और दोस्त आप समयम लिख सकते हैं, easily I hope so, अनवेसर method, heuristic method, यह बहुत ज़्यादा important है, इसको हम explain कर देते हैं, इसमें देखे क्या होता है, इसमें तथ्यों, सिधानतों, आधिकी सिच्छा की आप एक्छा ज्यान की प्राक्ति कैसी की जाए, इस बात पर अधिक बल दिया जाता है, कहने के मतलब, बच्चों को पढ़ाने से ज्यादा इस बात पर बल देते हैं, कि बच्चे स्वयम से उस चीज़ को कैसे सीखें, स्वयम से उस चीज़ का अध्यन कैसे करें, इस बात पर ज्यादा बल दिया जाता है, इसमें स्वयम से रिसर्च करके, प्रैक्टिकल करके सीखना, इसमें सीखते हैं, इसमें सीखते है जनक हेंद्री एड्रोड और्म्स्टांग हैं इस विधी को हिरुस्टिक विधी के नाम से भी जाना जाता है अब देखें कुछ डेफिनिशन सिख्षण की वह विधी जिसमें एक बालक के को एक अच्छे अनुसंधान करता या खोजी करूब में देखा जाता है कहने का मतलब हैं जब आप एक अच्छे रिसर्चर मनेंगे ना तो इस मेथट का आपको यूज करना पड़ेगा बालकों में कम से कम बताया जाए जितना अधिक संबह हो उससे खोजने के लिए प्रवतसाहिद किया जाए तो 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 हिरुस्टिक और अन्यवेशड का मतलब यह इस चीज इस में लाला के मांसग विकास के प्रक्रिती में तिवरता बनी रहती है गड़ी तथा विज्ञान में यह विधी काफी यूपयोगी साबित होता है क्योंकि यह च्छात्रों में मनव्य ज्ञानिक भावना गनो और मनव्य जिश्टिकोर्ट का निर्मार करती है बहुत जादे इंपर्टन है परियोग साला का मतलब आप सब को पता है कि लैब में बच्चे प्रेक्टिकल करके सीखते हैं तो परियोग साला विधी क्या विज्ञान की सिख्छा में वास्तों में परियोग साला में ही संब हो है इसलिए आदुनिक सिख्छा में प्राड़ी आदमी सिख्षा प्रणाई में परियोगी कारे पर विसेश बल दिया जाता है अज्चा याद रखिए आप से सवाल बस यह भी पूछा जा सकता है कि बहुतिकी विघ्यान मेंदिक को एक्षियन करीए या जीवी विघ्यान में परियोक्सालाविधी से Amy क्या समझते हैं या केवल यह भी पूछा जा सकता है कि परियोक्साला विदी से आप क्या समझते हैं गडित में भी यह सवाल पूछा जा सकता है तो परियोक्साला विदी का मतलब यही है कि परियोगिक विदी में विज्ञान से समधित उपकरण आवस्चेक वस्तू आधि की साहता से विज्ञान के नियमु सिधान्तों य Кар्ड है तो जो भी प्रापर उपकरण है उसके द्वर्य विज्ञान के जो नियम है उसका सत्याप्र करके आपको सीखा जाता है इस विदि में विद्यार्क व्यक्तिकत रूप से परियोग करके प्रक्तचर्ण वो प्राप करते हैं Okay, परियुकसालह में करके सीखने निरिच्छर करके सीखने ग्याद से अग्याद जैसे महत्पुर्ण सिधान्तों का उप्योग किया जाता है तो यह हो गया परियोग साला का क्या महत्त्त है और परियोग साला करते हैं एक अच्छे परियोग साला के कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन- अगले वीडियो में ये जानेंगे कि विज्ञान के छित्र में पाथ्य Saw 7 को कacje ते किसे और भातििकी विज्ञाण और भीज्ञान पाथ्य पुष्त ट कruktे की क्या विश्य्य 2007 हैं और साथ प्रविजटभी आपको टाइम मेरे दस मिलट पंद मिलट वीडीय को दिखिए चीजु को समसा जाए और अपनी हम्हाले साम T लिखके आईए उके। तो मिलते अगले वीडियो में बाकी आप कमेंट में बताइए यह जाने कर यह आपको कैसे लगी मिलते अगले वीडियो में मिलते हैं कमेंट बॉक्स में जाहिए जा भारत दोस्तों